मार्च 2021 के Current Affair को डिस्कस करेंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन है, solid fuel ducted ramjet S F D R का सफल परीक्षण कहाँ से किया गया? तो इसका आंसर ऑप्शन बी, चांदीपुर से। तो इसे लॉन्च किया गया from I T R integrated test range Chandipur, जो उड़ीसा कोस्ट में स्थित है। अच्छा, एस एफ डी आर ये long range air to air missile है। इसे डेवलप किया गया है डी आर डी ओ द्वारा, defence research and development organisation द्वारा। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और चेयरमैन है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। अगला क्वेश्चन है, फूड वेस्ट इंडेक्स रिपोर्ट 2021 को किसके द्वारा जारी किया गया? तो इसका आंसर है option A, United Nation Environment Programme. तो इसे रिलीज किया गया United Nation Environment Programme and its partner organisation W R A P. तो इसके अनुसार 2019 में 931 मिलियन टन्स ऑफ फूड को बर्बाद किया गया था। तो इंडिया में पर केजी पर, पर ईयर 50 केजी फूड वेस्ट होता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में इंडियन आर्मी ने पहला community radio station radio Chinar को कहाँ लॉन्च किया? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, जम्मू कश्मीर में। तो इसे लॉन्च किया गया नॉर्थ कश्मीर में, बारामूला डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। और इसका टैगलाइन होगा हर दिल की धड़कन, और फोकस है to bridge the gap between जवान यानी कि आर्मी एंड अवाम यानी पीपल। तो जम्मू कश्मीर में इम्पोर्टेंट लेक्स है, तो इसके लिए ट्रिक है। तो जम्मू कश्मीर में ठंड पड़ती है तो यहाँ पे कूलर की कोई ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए नागों के दल बिना कूलर के रहना मान गए। तो यहाँ दल से हो जाएंगे डल लेक, कूलर से वुलर लेक। ये लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है इंडिया का, और तुलबुल प्रोजेक्ट, तुलबुल प्रोजेक्ट इसी वुलर झील में स्थित है। अच्छा, मान से दो लेक हो जाएंगे, मानसबल झील एंड मनसार झील, और नाग से शेषनाग झील, नगीन झील और पांगोंग सो झील, ठीक है। तो ये सारे जम्मू कश्मीर में है, और लद्दाख, लद्दाख में है पांगोंग सो झील, ठीक है। और दुनिया का एकमात्र floating post office Dal lake में मिल जाएगा आपको। और यहाँ पे नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, तो इसके लिए ट्रिक है, कश्मीर की हिम यानी कि आइस वार के कारण गम में है, तो हिम से हो जाएंगे हेमिस राष्ट्रीय उद्यान। ये लार्जेस्ट नेशनल पार्क है इंडिया का। और वार से हो जाएंगे किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान, और गम से हो जाएंगे दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान। अच्छा, दाचीगम नेशनल पार्क में लियोपर्ड एंड कश्मीरी स्टेग पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने यूके की कंपनी केपको को 1.5 बिलियन डॉलर में खरीदा? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, विप्रो द्वारा। तो केपको ये ब्रिटिश कंसल्टेंसी फर्म है, तो विप्रो का ये बिगेस्ट एवर बाय होगा जो 1.5 बिलियन डॉलर में केपको को खरीदा।
अगला क्वेश्चन है एन सी ए ई आर यानी National Council of Applied Economic Research के द्वारा लैंड रिकॉर्ड सर्विस इंडेक्स को जारी किया गया, तो इसमें एक रैंक में कौन सा राज्य रहा? तो इसका आंसर ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। तो 2021 में इसका सेकेंड एडिशन जारी किया गया, तो इसमें टॉप पे रहा मध्य प्रदेश, सेकंड में वेस्ट बंगाल एंड थर्ड में उड़ीसा। और 2020 में इसका फर्स्ट एडिशन जारी किया गया था, तो उसमें भी टॉप में रहा था मध्य प्रदेश। और इस, इसमें दो पहलू को देखा जाता है, पहला है the extent of digitization of land record and the quality of this records. अगला क्वेश्चन है Q S world university ranking by subject 2021 में कितने भारतीय संस्थान टॉप 100 में शामिल है? तो इसका आंसर ऑप्शन सी 12। तो लास्ट ईयर 8 इंस्टीट्यूशन था, अभी 4 बढ़ गया, तो 2021 में बारह, बारह संस्थान टॉप 100 में शामिल है। तो इसमें शामिल है IIT Mumbai, IIT Delhi, IIT Madras, IIT Kharagpur, IISc Bengaluru, IIT Guwahati, IIM Ahmedabad, JNU, Anna university, DU यानी कि Delhi university, OP Jindal global university. अगला क्वेश्चन है new Delhi world book fair का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी शिक्षा मंत्रालय द्वारा। तो इसका उद्घाटन union education minister Ramesh Pokhriyal के द्वारा किया गया। अच्छा, यह new Delhi world book fair का 29वां संस्करण है यानी कि ट्वेंटी नाइन्थ एडिशन। तो यह new Delhi world book fair India's oldest book fair है आफ्टर कोलकाता बुक फेयर, और इसका शुरुआत हुआ था 1972 में। अगला क्वेश्चन है गैरसैंण निम्नलिखित में से किस राज्य का नया मंडल यानी कि डिवीज़न बना? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी उत्तराखंड का। तो अभी उत्तराखंड में टोटल डिवीज़न हो गए 3, उसमें है कुमाऊं, गढ़वाल और तीसरा है गैरसैंण। तो गैरसैंण समर कैपिटल है उत्तराखंड का और देहरादून विंटर कैपिटल है। अगला क्वेश्चन है निम्न में से 30वां बिहारी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए मोहन कृष्णा बोहरा। तो इसे दिया जाता है के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा। यह फाउंड कब हुआ था? 1991 में। अच्छा, ये अवार्ड रिसीव करेंगे मोहन कृष्णा बोहरा किसके लिए? फॉर तस्लीमा संघर्ष और साहित्य के लिए। और ये पब्लिश किया था 2016 में और इसमें प्राइज मिलेंगे 2.5 लाख कैश प्राइज। अगला क्वेश्चन है निम्न में से स्टारशिप एस एन टेन को किसके द्वारा डेवलप किया गया? तो इसका आंसर ऑप्शन डी स्पेस एक्स। तो ये एलन मस्क की कंपनी है, फाउंडर है एलन मस्क, और इसको कब फाउंड किया गया था? 2002 में।